वो लिया यादर साब आखिर सबूतों से और से मेरा सवाल सुन लीजे आखिर सबूतों से हीरिंग से मुश्लिम पक्ष क्यों भाग रहा है मेंटे विने बिलिटी ऑफ सूट पर वापस मामला लाने की क्या जरूरत है अंजना जी देश का प्रमुक चैनल आपका है मैं बता देना चाहता हूं कि 7-11 में यही बात तो तय होना है 7-11 में वह तीन चीजे दिखाएंगे पहला दीन मौमध का केस दूसरा 91 वर्क्षिप है और तीसरा जो वह व्यास परिवार करता है वह व्यास परिवार का परिशर है यहां तो बिगाने के साधी में लोग अब्दुल्ला दिवाना बन गए व्यास परिवार भी उस परिशर चाबी अब किसके पास है यहां पर दर्वाजा तोड़ दिया गया तोड़ दिया गया वह समय उपन है वहां पर बाज बल्ली लाटी सब पड़ा हुआ है और दोड़ा उसकी वीडियोग्राफिय हो चली कोई दर्वाजा नहीं लगा हुआ है जब 1996 की कमिशन की रिपोर्ट कि जब दिया परिवार की जो बात कर रहा है वह याचिका इस समय माननी उच्छ ले इलहाबाद में परिंडिंग है जस्टीस पाडिया सांथ ने प्रसेटिंग के इस्टे कर रखा है उस याचिका में इन लोगों ने बैस परिवार को इतना सम्मान दिया कि उस याचिका में इस उनका नाम तक काट दिया और नया मित्र के तोर पर वारान ची के वरिश टेदिवक्ता स्री बिजय संकर रस्तोगी जी है और ये कार रहें कि व्यास परिवार काओं तो वहां से श्कनाबूद कर दिया अग्दम आपकी व्यास परिवार की चिंता सिर होगी आप लोगों की तरफ से ये समझाएगे हैं हम तो यह कहेंगे कि दीन मौमत के से इसाइड है इन मौमत से उनका हग डिसाइड है और प्यास परिवार का भी इसाइड है और वार्ट पार्टी नहीं बने तमाजबीन बन के देखते रहें साब और वन रूलेट में कोई कोई आप नोटिस नहीं जारी की गई एक देखें लिए आपकी बात चली पर उनकी आवाज कट जाएगी बोली बुलियम्स्तर यादवा इक लाग संगे टी मेरी बात फ़तम हो जागी कि आपने गिए मुगदमा दाखिल किया है इसका लिमिटेशन और अंग्जेवता यह आजादी के बाद से हुआ, यह हाईली टाइम बाट मुकस्मा आपने क्यों दाखिल कर दिया, बस इस पर आपका जवाब देज़ें, तो जब हमारा वहाँ पे पूजा का अधिकार रोका गया, यह पाँच महिलाएं सामने आई है, 1991 से अलड़ी रस्तोगी साब का केस चल रहा है, जो इलावाद हाई कोर्ट में स्टेक कर रखा है, अब हम पूजा का अधिकार मांग रहे हैं, और यह अधिकार भारत का सम्विदान आर्टिकल 25 हम को देता है, अगर आपने मेरा मंदिर तोड़ को मस्जिद में कनवर्ट किया ह तो उसको कभी भी रेस्टोर करने के लिए हम कोर्ट में आगे जा सकते हैं, मैंने राम मंदिर का पैरा 356 से लेके आपको सारी चीज़े कोर्ट की, कि भक्त और भगवान दोनों सामने आ सकते हैं अगर शिवायत नेगलिजेंट रहो, और यहाँ पे कोई शिवायत नहीं था हमें पोजेशन से बाहर किया गया है, इसलिए आज हम सामने आएं, तो यह सवाल आप हमसे नहीं पूछ सकते हैं, आपको खुद से पूछना चाहिए, कि वफ एड में सेक्षिन एक सवाट क्यों बना हुआ है, आप जब चाहें, किसी भी संकत्ति को वफ संकत्ति गोशित कर लेकिन कोट ने उस माबले में तो अभी हाई कोट ने तो बहुत ही हाई कोट की बात नहीं कर रहा हूं, तो दूसरा फैक्ट बता रहा हूं, कि ताज महल को वफ संकत्ति गोशित किया 2005 में, और ASI समय सुप्रीम कोट में अपील है, उस अडर के गेस, तो 2005 में क्यों याद आ क्यों याद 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 आए याद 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 इंप टावर याद जामा वाद याद जाए याद टाब।